पीएम किसान सम्मान निधि के तहत केंद्र सरकार ने पंजाब के किसानों के बैंक खातों में तीन हजार सात सौ करोड़ रुपया, तीन हजार सात सौ करोड़ रुपया सीधा सीधा किसान के बैंक के खातों में जमा हुआ है। अकेले पंजाब में, बीच में कोई कंपनी, कटकी कंपनी नहीं, कोई बिचौलिया नहीं, कोई माफिया नहीं, सीधा। भाइयों बहनों, मुझे बताइए, किसान मुझे आशीर्वाद देगा कि नहीं देगा? देगा कि नहीं देगा? इसका लाभ पंजाब में करीब तेईस लाख किसानों को मिला है। तेईस लाख किसानों को केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री आवास योजनाओं के तहत पंजाब में पचहत्तर हजार से अधिक घर बनाए जा रहे हैं और एक एक घर बनाने के लिए लाख सवा लाख रुपया उनके खाते में भारत सरकार जमा करवाती है, ताकि वो पक्के घर में जिंदगी गुजारना शुरू करे। भाई, गरीबों को पक्के घर के लिए अकेले पंजाब को दो हजार करोड़ रुपए से के भी अधिक की राशि दी गई है। ये जरा आंकड़े जोड़ दीजिए, मैं तो कुछ ही बता रहा हूं। ये सारा दिल्ली से पैसा पंजाब की धरती पर उतारने का हमने काम किया है। साथियों, उजाला स्कीम के तहत हमने बिजली बिल कम हो, हमेशा हमेशा के लिए बिजली का खर्चा कम हो, आपकी जेब से ज्यादा पैसे न जाएं, एक स्थायी व्यवस्था बनाई और टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन निकाला। इसके तहत एल ई डी बल्ब हमने पंजाब में वितरित किए। इस वजह से गरीबों के बिजली के बिल में नौ सौ करोड़ रुपए से भी अधिक बिजली का बिल बचा है। अगर मध्यम वर्ग के घर में चार लट्टू वाले हैं तो उसका पंद्रह सौ दो हजार रुपया बच जाता है बिजली का। भाइयों, ये लोग आज जो वादे कर रहे हैं वो एक प्रकार से आपके घर में रोशनी लाने का वादा नहीं है, आपके जेब के पैसे बचाने का वादा नहीं है। ये ऐसा रास्ता है जो पूरे पंजाब को कुछ ही वर्षों में अंधकार में डुबो देगा। बिजली के कारखाने चलाने की ताकत नहीं होगी, पूरा पंजाब अंधेरे में फंस जाएगा। ये रास्ता इन्होंने चुना है। आप मुझे बताइए, क्या पंजाब में अंधेरा आने देना है?
अंधेरा आने देना है, अंधेरा आने देना है तो इन लोगों को दिल्ली में ही रोक लो भैया, आने मत दो यहां। हम इस बात की व्यवस्था भी कर रहे हैं कि ना सिर्फ बिजली का बिल कम हो, बल्कि बिजली कारखाने भी अच्छे ढंग से चले और जरूरत के हिसाब से नए कारखाने भी लगे। साथियों, चौरासी के दंगों के समय जब कांग्रेस के नेता नवसंवार चल रहा था और कांग्रेस के नेता क्या कर रहे थे, हुक्म कहां से आ रहे थे, ये आपसे ज्यादा और कौन जानता है भाइयों। तो ये बीजेपी के नेता, हमारे कार्यकर्ता, हमारे सिख भाई परिवारों को बचाने के लिए, मैं उस समय गुजरात में था, एक भी एक भी परिवार को तकलीफ नहीं होने दी, एक भी परिवार को। शान से जीते हैं भाइयों। हर सुख दुख में हम पंजाब के लोगों के साथ डटकर खड़े रहे हैं।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।